तो फ्रेंग्स आज मैं आपको बताऊंगा कि गियर रेक ये किस तरह का गियर होता है ठीक है दोस्तों गियर रेक एंड पीनिन शिस्टम इस पॉसिबिल तो कम्बाइन स्पर गियर विट रेक तो कनवर्ट रोटेशनल मोशन तो लाइनर मोशन कि मैं अब आपको फोटो दिखाता हूं जाँ ये टेकर है रोटेशन मैं अभी वीडियो पर आता हूं तो दोस्तों a rack consists of teeth cut in a straight row on a flat surface जैसे कि मैंने आपको दिखाया दोस्तों एक flat surface है और ये जो rack है इसमें भी teeth आपने देखे होंगे फोटो में ये surface पे चलता है इस teeth have the same profile as a spur gear दोस्तों जो spur gear में teeth होते हैं इसी में भी same gear rack में भी same teeth होते हैं same profile होता है उनका भी the spur gear teeth made with the teeth on the rack similar to how they would mash with another spur gear दोस्तों जो spur gear के जो teeth हैं जो same made होते हैं जो track similar उनको बनाया जाता है दोस्तों gear rack को ये लोग rack and pinion system के नाम से भी जाना जाता है बजार में finds use in many products ये काफी सारे products में दोस्तों पाया जाता है अपने को काम में आता है तो ये mostly यही gear use होता है gear rack system इसको pinion system भी कहा जाता है it is used to fine tune machinery parameter two for example control the amount of fuel that enters a diesel generate through a high pressure fuel pump दोस्तों ये fine tune करने के लिए भी use किया जाता है mustardy petameter में suppose example यहां पर जिया हुआ है control the amount of fuel जो fuel आ रहा है दोस्तों उसको amount को control करने के लिए जो कि diesel में enter होता है diesel generator में enter होता है वो high pressure fuel pump से उसको भी fine tune करने के लिए काम आता है दोस्तों ठीक है दोस्तों इसी कोई कहते है gear rack तो friends अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो please आप मेरे channel को जरूर सब्सक्राइब करें और bell icon को भी दबाए आकि मैं जो भी वीडियो बनाऊ वह आप तक पहुचा सको thank you